नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले कुछ समय से मैंने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है, जिसमें मैं बिल्कुल बेसिक से एकदम रॉ, जो बिल्कुल स्टूडेंट्स हैं, जिन लोगों ने बिल्कुल भी astrology इन पे नहीं आती है, वहां से स्टार्ट किया है और इसको एंड तक मैं लेके जाऊंगा जहां तक कि एडवांस astrology होती है, ताकि आप जब तक पूरा पढ़ेंगे इसको तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो मैं अब ज्यादा समय वेस्ट न करते हुए आपको आगे पढ़ाता हूँ। राशियों के स्वभाव के विषय में मैं आपको पढ़ा रहा था। तुला लगन या तुला राशि कोई भी देख लीजिए। देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि लगन जो होता है वो अपीयरेंस है इंसान की, जातक स्वयं है, और राशि जो होती है वो उसकी मानसिकता है, वो उसकी मानसिकता को बताती है। कई बार आदमी आ, समाज रूप सामाजिक रूप से बिहेव करता है बहुत सॉफ्टली, बड़ा आराम से बिहेव करता है, सब कुछ है, लेकिन उसकी मानसिकता बहुत वैसी होती है, मतलब बड़ी लाइवली मानसिकता होती है। आप देखेंगे यार कितना सीरियस रहता है, ये तो बहुत ही लाइवली आदमी है, घर पर बड़ा लाइवली है, क्योंकि मानसिकता उसकी लाइवली है। वैसे बहुत सिंपल तरीके से और सीरियस तरीके से वो रहता है। तो फर्क पड़ता है लगन का और राशि का। तो लगन है आदमी का एक अपीयरेंस, एक आदमी की जो स्वयं हो गया, और राशि है उसकी मानसिकता है, कैसी उसकी मानसिकता है। तो हम बात कर रहे हैं तुला राशि में किसी का लगन हो या किसी की राशि हो तो कैसे ये लोग होते हैं। तो उसके लिए जैसा कि हम लोग जानते हैं कि तुला राशि वाले, तुला राशि का जो स्वामी है वो शुक्र होता है। शुक्र ग्रह को दो राशियां दी गई हैं, वृषभ और तुला। तो शुक्र के पास है तुला राशि। सिंबल क्या है? एक इंसान है, उसके हाथ में एक तराजू है, बाजार में है। ये एक सिंबल है इसका कि एक इंसान है, उसके हाथ में तराजू है। देखने में ही लगता है या देखने में ही ऐसा महसूस होता है कि तराजू उसके हाथ में है तो बड़ा बैलेंसिंग नेचर टाइप का बंदा होगा, बहुत चीजों को बैलेंस करके चलने वाला होगा, चीजों को बड़ा मोल भाव करके चलने वाला होगा, क्योंकि तराजू उसके हाथ में है। लकी परफ्यूम कौन सा होता है इनके लिए? गैल्बनम के नाम से होता है, G A L B A N U M, Galbanum के नाम से लकी परफ्यूम इनका होता है। अगर इस परफ्यूम को ये लोग लगाएं तुला राशि या तुला लगन वाले, तो बहुत एनर्जेटिक महसूस करते हैं, अपने को बहुत चिल महसूस करते हैं, कूल एंड काम महसूस करते हैं। आइडियल मैच साइन, कर्क और मकर को राशि को छोड़ दीजिए, बाकी सारी राशियां वाले इनके लिए अच्छे होते हैं और इनसे उनकी वेवलेंथ मैच करती है। लकी नंबर क्या है इनके? वन टू फोर सेवन, ये इनके लकी नंबर है। लकी डेज क्या है? संडे, मंडे, सैटरडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे, ये इनके लकी डेज हैं। यानी इस दिन अगर ये कोई काम स्टार्ट करते हैं या कोई प्रोजेक्ट इनिशिएट करते हैं तो इनको सफलता मिलने के चांसेस होते हैं। लकी जैम क्या है इनका? शुक्र की राशि है तो लकी जैम भी सीधी बात है, डायमंड तो होना ही होना है, हीरा होगा।
व्हाइट टोपाज होगा। लकी कलर क्या है इनका? कलर इनके लिए ऑरेंज, व्हाइट, रेड, ग्रीन ये लकी कलर हैं ऐसे लोगों के लिए, लेकिन येलो इनको अवॉइड करना चाहिए। जिनका तुला लगन या तुला राशि हो उन लोगों को येलो अवॉइड करना चाहिए। डे ऑफ फास्ट ट्यूसडे है, अगर व्रत रखना चाहते हैं तो मंगलवार का व्रत ये रख सकते हैं। मूवेबल राशि है, मतलब चर राशि है। चर राशि वाले जातकों के बारे में तो बताया है कि चलायमान होते हैं, चीजों को बहुत जल्दी आत्मसात कर लेते हैं और वो लोग सेल्स, मार्केटिंग इस तरह के जॉब्स में ज्यादा सक्सेसफुल होते हैं। स्थिर राशि वाले जो लोग होते हैं वो एक जगह बैठे काम करना पसंद करते हैं, थोड़े जिद्दी स्वभाव के होते हैं, या जो उन्होंने ठान लिया वो ठान लिया, वो वाली बात होती है। तो चर राशि है, एयरी है, वायु राशि है। हमने बताया था कि अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल चार तरह की राशि होती हैं। तो वायु राशि वाले थोड़े इमेजिनेटिव होते हैं। तराजू का चिन्ह है, बैलेंस दिखाया हुआ है हाथ में एक इंसान के, तो सीधी बात है कि बड़े मोलभाव करने वाले, बड़े बैलेंसिंग नेचर के आदमी हैं और देखभाल करके ही डिसीजन लेते हैं, सोच समझ के ही डिसीजन लेते हैं। वुमेन साइन है, वुमेन साइन मीन्स कि आदमी है, द्विपद राशि है। तो वो बताया था कि जो चतुष्पद राशियां होती हैं, जिनके चार पैर होते हैं, वो राशियां ऐसी होती हैं कि जिनके लोगों को या उन जातकों को किसी भी सोसाइटी में, किसी मीटिंग में, किसी जहाँ गैदरिंग हो, वहां पे आप मतलब मिलने में और काफी थोड़ी प्रॉब्लम होती है। वो लोग जो चाहते हैं वो बोल देते हैं, वो ध्यान नहीं रखते कि भाई क्या बोलना चाहिए क्या नहीं बोलना चाहिए, जो उनके मन में आता है वो बोल देते हैं। लेकिन द्विपद राशि वाले जो लोग होते हैं वो ऐसे होते हैं कि किसी भी गैदरिंग के अंदर उन्हें क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है वो उसका माहौल समझ के ही बात करते हैं। वैसे ही बात नहीं करते कि अपनी बात कहनी है तो कह दी, वहां का माहौल देखते हैं उसके बाद ही बात करते हैं, समझदारी से करते हैं। वेस्ट डायरेक्शन है, अगर कोई भी काम किया जाए वेस्ट डायरेक्शन में तो बहुत अच्छा रहता है। पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के बीच में सूर्य इस राशि में रहता है, तुला राशि में सूर्य रहता है पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के बीच, और इस महीने को बोलते हैं कार्तिक का महीना। तो ये कार्तिक का महीना है जो पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के बीच में होता है और सूर्य तुला राशि में रहता है। ऐसे लोग बहुत पब्लिक रिलेशन में बड़े अच्छे होते हैं, good in public relation, artistic tendency, art को पसंद करने वाले होते हैं। चेंज बहुत जल्दी होते हैं, मतलब जमाने के साथ, टेक्नोलॉजी के साथ बहुत चेंज होते हैं। इनके अंदर मतलब जैसे कहना चाहिए रेजिस्टेंस टू चेंज बहुत कम होता है, जिसकी वजह से ये लोग बहुत प्रोग्रेस करते हैं लाइफ के अंदर अपनी। किसी भी छोटे से बिजनेस को बहुत बड़ा बिजनेस में तब्दील कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ये इनके अंदर वो है। और फैमिली और प्रोफेशनल लाइफ के बीच में एक बैलेंस बना के रखते हैं, तो इसलिए कई बार पिस भी जाते हैं उसके बीच में, क्योंकि तराजू उनका सिंबल है। तो बहुत कोशिश करते हैं कि फैमिली लाइफ में, जिसे कहते हैं ना कि वर्क लाइफ बैलेंस बना के चलें, लेकिन इस चक्कर में थोड़ा कई बार पिस जाते हैं दोनों साइड से, बट रास्ता निकाल लेते हैं। ये बहुत अच्छा है, परिस्थिति के अनुरूप कार्य करने वाले होते हैं तुला लगन या तुला राशि वाले लोग। इनकी कुछ हायर स्ट्रेंथ है, कुछ इनकी लोअर स्ट्रेंथ है। तो हायर स्ट्रेंथ क्या है? बहुत चार्मिंग है, आकर्षक होते हैं, इजी गोइंग होते हैं, बहुत सहज होते हैं, रोमांटिक होते हैं, आदर्शवादी होते हैं, पीस मेकर्स होते हैं, शांति कि भैया रहो, शांति से रहो, सब लोग ठीक से रहो, यही इनकी इच्छा होती है। इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत होशियार होते हैं। Acts impartially, acts impartially means कि बहुत ही बिना किसी का पक्ष लिए व्यवहार करते हैं। आर्बिट्रेटर बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि इम्पार्शली एक्ट करते हैं, किसी का पक्ष नहीं लेते, तो बड़े बड़े जैसे कंपनीज के अंदर कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर कुछ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है तो आर्बिट्रेटर को नियुक्त किया जाता है जो दोनों साइड की चीजों को सुलझाता है, एम्प्लॉयर की और कॉन्ट्रैक्टर की। तो ऐसे ही हर जगह आर्बिट्रेटर की जरूरत पड़ती है किसी बीच के बीच में। तो ऐसे लोग काउंसलर, ऐसे लोग आर्बिट्रेटर के बहुत अच्छे रहते हैं, क्योंकि ये किसी का पक्ष नहीं लेते, जो सच्चाई है उसका पक्ष लेते हैं। लव जस्टिस, जस्टिस को पसंद करने वाले होते हैं, आर्टिस्टिक होते हैं और संतुलित दिमाग वाले होते हैं। निर्णय लेने से पहले चीजों को देख लेते हैं ठीक से, तराजू का चिन्ह है, वही मैंने बताया कि मोल तरीके से देख सोच लेते हैं कि कैसा इसके आउटकम होंगे, उसके बाद ही वो लोग निर्णय लेते हैं। तो ये इनके अंदर हायर स्ट्रेंथ है। इसके साथ साथ इनमें कुछ लोअर स्ट्रेंथ भी होती है थोड़े, क्योंकि बैलेंसिंग बहुत ज्यादा है, तो चीजों को सोचना, मोल देखना, प्लस माइनस सारे पॉइंट सोचना, तो कई बार थोड़े इनडिसिसिव हो जाते हैं, जल्दी से निर्णय नहीं ले पाते, क्रोध इनको आ जाता है, आसानी से प्रभाव में आने वाले ये लोग होते हैं। ये थोड़ा ध्यान रखना होता है कि ये लोग जो होते हैं जिनका तुला लगन या तुला राशि होती है, वो आसानी से प्रभाव में आ जाते हैं और चापलूसी पसंद होती है। ऐसे लोगों को इनकी लोअर स्ट्रेंथ है कि इन्हें चापलूसी बहुत पसंद होती है, इनसे चापलूसी करके इनसे आप कुछ भी करवा लो तो ये अच्छा रहता है कि ऐसे लोग चापलूसी से बच के रहें, चापलूसों से बच के रहें, तो ये तरक्की कर पाते हैं। आदर्शवादी कुछ ज्यादा ही होते हैं, मतलब एक होता है यथार्थवादी, एक होता है आदर्शवादी। तो ये यथार्थवादी से ज्यादा आदर्शवादी होते हैं। तो यथार्थवादी होना चाहिए इंसान को, ठीक है, लेकिन जब यथार्थवादी से भी ज्यादा आदमी आदर्शवादी हो जाए तो वो एक सनक बन जाती है। तो इस तरह के ये लोग होते हैं, चर्चा और विवाद से बचते हैं, अपने जो विचार है उसके लिए दूसरों को मजबूर करते हैं, दूसरों की भावनाओं के प्रति इतने संवेदनशील नहीं होते, not sensitive to the feeling of others, इतने सेंसिटिव नहीं होते दूसरों की भावनाओं के लिए। ये इनमें इनकी लोअर स्ट्रेंथ होती है। इनके बारे में एक सारावली में श्लोक है, उसमें कहते हैं कि तुला लग्नोदय जाते सुधी सत्कर्म जीविका, विद्वान सर्वकला विज्ञो धनाढ्यो जन पूजिता। यानी कि तुला लगन में उत्पन्न जातक सुधी, सुधी माने बुद्धिमान होते हैं। सत्कर्म जीविका, अच्छे कर्मों से जीविका चलाने वाले होते हैं। विद्वान, विद्वान होते हैं। सर्व कला भिज्ञो, सभी कलाओं में निपुण होते हैं। धनाढ्यो, धनी होते हैं। जन पूजित है, और जन में यानी लोगों में पूजे जाते हैं, मीन्स के श्रेष्ठ होते हैं, व्यवहार कुशल होते हैं। बस इनको प्रिकॉशन जो लेनी है वो यही लेनी है कि एक तो ये चापलूसों से सावधान रहे, इमोशनली थोड़ा वीक ना हो, बस इतनी ही इनके लिए बात है। अगर इमोशनली वीक ये ना हो और चापलूसों से सावधान रहें और बहुत ज्यादा आदर्शवादी आइडियलिस्टिक बनने की इतनी आवश्यकता नहीं है कि यथार्थवादी से ऊपर भी आदर्शवादी हो जाए, तो बहुत अच्छी ये राशि है, बहुत अच्छा ये लगन है। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि हम लोग एक astrology, एडवांस astrology का बैच स्टार्ट कर रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा हम लोग कुंडली प्रैक्टिस की क्लास भी कराते हैं, तो जो भी चाहे कुंडली प्रैक्टिस क्लास ज्वाइन करना या कुंडली एनालिसिस करवाना अपनी, वो दिए गए नंबर पर ज्वाइन संपर्क कर सकता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।